हालो जीर फ्रेंड्स तो अगर हम बात करते हैं कि हम अपनी लाइफ में चेंज करना चाहते हैं कुछ नया करना चाहते हैं तो हमें चीजें असान बनानी होती हैं यह एक रूल है इंपॉर्टेंट अपने बिहेवियर चेंज करने के लिए तो उसमें सबसे इस चीज जो होती ह वह तिये environment जिस environment में हम काम करते हैं सबसकर हम पढ़ाई करना चाहते हैं बहुत देर तक पढ़ना चाहते हैं तो हमें अपने आसपास वो सारी की सारी facility जुटानी पढ़ेंगी जिससे कि हमें पढ़ाई करना असान हो जाए चाहे उस कमरे का weather हो चाहे आसपास रखी किताबे हो चाहे हमारी internet की speed हो चाहे अगर मुझे कुछ doubt आए तो मैं किसी teacher से पूछ लूँ हर काम धंदे के लिए यह बास सही है जिसमें आप improve करना चाहते हो एक्सेल करना चाहते हो तो आपको अपने आसपास के environment को design करना पड़ेगा तो right word है designing कि आप अपनी life में अपने environment की designing change कर द चाहन दे और उस health से उसके बाद बाकी सब कुछ है पैसा और बाकी सारी चीज़े health से ही नहीं है तो अगर वो अपने environment को इसे design करें किस exercise कि आदा है healthy food खाने कि आदा है उसको accessible भी हो जिम उसके पास में हो और food के रिए उसको कोई दिक्कत ना हो उसको family support हो तो उसके लिए उस आदत में change लाना मच मच easier है पर यह सब के साथ तो situation होती नहीं है उस situation में हम अपने environment में क्या designing करें मतब यह कितना designing वाली बात है कि आप अपनी designing ऐसी कर सकते हो जिसकी वजह से आप जो करना चाहते हो जो बनना चाहते हो उस behavior उस design को कुछ से create करके आसान बना सकते हो पर बस आपको basic rule को समझना है कि मुझे बहुत सारी आतों में से एक आदत को चुलना है और उस एक आदत में मुझे किस प्रकार से वो मुझे याद आता रहे कि मुझे इस काम को करना है किस तरीके से मैं उसे आकरशक बना सकता हूं किस तरीके से आसान मना सकता हूं और आखिर म मुझे ऐसा लगे कि मुझे जो किया है वो बहुत मज़िदार था बहुत ही अच्छा था तो एंवायमेंट में चेंज करना एक डिजाइनिंग वाली बात है और डिजाइनिंग बहुत अट्रैक्टिव है यह आपके हाथ में अब अपनी तरी से इसको कर सकते हो